हाय फ्रेंड्स और आज हम बात करेंगे VFL Bochum और वुल्फ्सबर्ग के बीच में मैच। देखिए मिड टेबल टाई आपको ये टाई मिलेगा, लेकिन VFL Bochum इस समय बेटर स्थिति में है, बेटर फॉर्म में है एज़ कंपेयर टू वोल्फ्सबर्ग, क्योंकि लास्ट ईयर भी जब लास्ट ईयर मैं इसलिए कहूँगा क्योंकि उसमें जस्ट अभी हफ्ता दस दिन ही हुआ है, 2021 में वोल्फ्सबर्ग बहुत ख़राब खेला था। और अगर आप वोल्फ्सबर्ग के लास्ट के छः मैचेस अक्रॉस ऑल कॉम्पिटिशन में देखो तो वो आप ना आपको सुन के हैरानी होगी कि वो एक गेम भी ना जीते ना ड्रॉ किए, सारे गेम हारे हैं लास्ट के छः के छः। वहीं पर बोचुम थोड़ा सा बेटर खेला है, दो गेम जीता है, एक गेम ड्रॉ के तीन गेम हारा है। हालांकि लास्ट के दो गेम लगातार वो भी हारा है, तो ये दो स्ट्रगलिंग टीम के बीच में मैच है। लेकिन ऐसा इस गेम में इधर ज़ीरो ज़ीरो होगा या हमारे हिसाब से बोचुम इसमें वन ज़ीरो या टू ज़ीरो जीत सकता है, क्योंकि वोल्फ्सबर्ग बहुत ही ख़राब खेल रहे हैं। तो देखिए, अगर आप टीम न्यूज़ की बात करें, क्या वो करें, तो मैं आपको इतना बताना चाहता हूँ कि जो जो भी प्लेयर्स हैं वो काफ़ी इंजर्ड हैं, कुछ कोविड के हैं, वो मैं आपको बता दूँ। सबसे बड़ी बात डिफेंडर्स में मैसोविच जो हैं बोचुम के, वो इस समय सस्पेंडेड है इस गेम में, तो वो वो नहीं होंगे, वो बहुत बड़े प्लेयर हैं। तो इस वजह से आप देखेंगे तो गैम्बोआ स्टार्ट करेंगे, जिनको हम ले भी रहे हैं। देखिए गैम्बोआ तो खेलेंगे ही, वो मोस्टली मैचेस खेलते हैं। और गैम्बोआ को इसलिए लिया है क्योंकि देखिए इक्कीस इंटरसेप्शंस किए हैं उन्होंने गैम्बोआ ने, अभी तक आठ टैकल भी कर चुके हैं। और गैम्बोआ आगे भी काफ़ी एक काफ़ी स्टेडी अटैकिंग डिफेंडर है, तो काफ़ी माने हुए डिफेंडर है, तो ये आपको काफ़ी पॉइंट दे सकते हैं। वहीं पर हमने यहाँ पर सोरेस को लिया है, और सोरेस को भी लेने का कारण क्या है कि देखिए पहली बात है कि इन्होंने सारे मैचेस पूरे पूरे खेलते हैं तो आपको पॉइंट्स मिलेंगे। दूसरी बात, सबसे ज़्यादा इंटरसेप्शन, सबसे ज़्यादा टैकल टीम के उन्होंने किया सिक्सटी सिक्स इंटरसेप्शन, फोर्टी टैकल्स, जो कि एक बहुत ही ज़बरदस्त रिकॉर्ड है। इनको आप बिल्कुल इग्नोर ना करिए। तेईस परसेंट लोगों ने लिए, मैं बोलूँगा आप इनको ज़रूर लीजिए। वहीं पर हमने लैम्प्रोपोलस को भी लिया। लैम्प्रोपोलस स्टार्ट करेंगे because हमने कहा मैसोविच नहीं है। लैम्प्रोपोलस ने भी तैंतीस इंटरसेप्शन, अट्ठारह टैकल किए, तो ये भी एक अच्छी फॉर्म में आपको पॉइंट दे सकते हैं। उसके अलावा हमने यहाँ पर लेक्रोइक्स को लिया है वोल्स के लिए। देखिए लेक्रोइक्स इनके बेस्ट डिफेंडर माने जाते हैं, सबसे ज़्यादा इंटरसेप्शन 51 इन्होंने किए हैं, 15 टैकल इन्होंने जीते हैं। तो लेक्रोइक्स को आप ज़रूर लीजिए क्योंकि ये भी आपको काफ़ी पॉइंट दे सकते हैं। फ्रेंच इंटरनेशनल है, वोल्फ्सबर्ग के बेस्ट डिफेंडर माने जाते हैं। वहीं पर हमने कुछ प्लेयर्स को लिया है यहाँ पर। लोसिला देखिए एक ये प्लेयर है जिनको आप इग्नोर बिल्कुल नहीं कर सकते क्योंकि ये भी एक अच्छी फॉर्म में है लोसिला। और आप इंटरसेप्शंस कह लो, टैकल कह लो, अटैकिंग बैक क्योंकि इंटरसेप्शंस में भी 46 इंटरसेप्शन, 34 टैकल्स, ये सेकंड हाईएस्ट है सोरेस के बाद। तो ये एक काफ़ी एक अच्छा स्टैट आपको मिलेगा। साथ ही साथ इनके अटैकिंग रिटर्न भी एक गोल इन्होंने किया है, 35 ईयर्स के प्लेयर है, काफ़ी टेन्योर्ड प्लेयर है, अच्छा खेलते हैं। वहीं पर हमने आर्नोल्ड को लिया। देखिए आर्नोल्ड का मैं श्योर नहीं हूँ वो खेलेंगे कि नहीं, क्योंकि हमारे हमने जितना भी इनके बारे में न्यूज़ देखी है शायद इस गेम में ना हो, लेकिन अगर होंगे तो डेफिनेटली आप इनको टीम में लीजिए। लेकिन जो इनका पूरा नाम मैक्सिमिलियन आर्नल्ड है। सत्रह मैचेस में एक गोल किया और शॉर्ट क्रिएटिंग एक्शंस भी डिसेंट है। <coughs> वहीं पर पेंटोविच को सिर्फ पाँच परसेंट लोगों ने लिया, जो कि एक हैरानी वाला स्टैट है, because पेंटोविच एक तो आगे खेलते ऊपर से सात गेम स्टार्ट में दो गोल एक असिस्ट किया है, बहुत अच्छे प्लेयर है। और स्पेशली जब जोलेर हैं वो नहीं खेल रहे इस गेम में, क्योंकि जोलेर जो हैं वो सस्पेंडेड हैं। मैं देख रहा हूँ जोलेर कहाँ पर लिस्टेड हैं, जो इनके काफ़ी बढ़िया प्लेयर हैं, ये ये हैं जोलेर। और जोलेर, साइमन जोलेर जो हैं वो इस गेम का पार्ट नहीं होंगे, तो इनका काफ़ी बड़ा रोल इसमें रहेगा। वहीं पर फॉरवर्ड में देखिए वैगहोस जो है एक वन मैन आर्मी कह लीजिए, वैगहोस और नमेचा। बट नमेचा का इस गेम में नमेचा तो अवेलेबल ही नहीं है जितना हमें पता है। और मैं जस्ट ये जानना चाहता हूँ कि उनका reason of not playing is उनका एंकल ब्रोकन है अनफॉर्चुनेटली, जिस वजह से वो नहीं खेलेंगे, तो सारा दारमदार वैगहोस्ट में आएगा। अगर ये कोई गोल स्कोर करेंगे तो यही गोल स्कोर करेंगे। यहीं पर पॉल्टर एक एक पिक है जो आपको करना चाहिए, because पॉल्टर ने अभी तक हाईएस्ट गोल किए हैं। सेबेस्टियन पॉल्टर ने बोचुम के लिए छः गोल किए, तो इनको ज़रूर लीजिए। और वहीं पर एंडवे एजाई ने देखिए अभी स्टार्ट ही किया है खेलना, सात गेम्स ही खेले जिसमें इन्होंने एक असिस्ट किया। ये अगर आगे खेलेंगे तो इतना ख़राब डिफेंस है वोल्फ्सबर्ग का कि ये गोल स्कोर कर सकते हैं। तो देखिए ये अभी हमें टीम है और हमें लगता है कि इसमें शायद बोचुम कंसीड ना करे, जिस वजह से हम लोगों ने ये टीम बनाई है और हमें लगता है कि इसका स्कोर वन ज़ीरो या टू ज़ीरो बोचुम के पक्ष में जा सकता है। तो थैंक यू सो मच. ऐसे ही टीम्स आप हमारे चैनल पे देख सकते हैं। आपको बाकी भी टीम्स हमने इसमें काफ़ी शेयर किए हैं। आप हमारे कंटेंट को पढ़िए, अंडरस्टैंड कीजिए और आई होप कि ये आपके लिए काफ़ी बेनिफिशियल होगा। Thank you.